राधे राधे फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब? हौप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मंगलवार का दिन हैं ! मंगलवार के लौड हैं surface और मंगलवार के दिन फूजफा जाता है हनुमान जी को हनुमान जी के उपायद जरूर किया किजिएे. मंदलवार के दिन कुछ भी नहीं कर सकते तो संद्यकाल में शाम के समय पीला परशाद या औरेंज परशाद बदाने का लेकर आप मंदिर में जरूर जाए इससे भी आपका भागया उढ़े होगा अब मैं जो विशेश टॉपिक है शुरू करने जा रही हूँ वो है सूर्य देव के बारे में मैं आपको बताऊंगी कि सूर्य देव अगर किस घर में होते हैं तो क्या परभाव देते हैं आपकी घुंडली में कौन से घर में सूर्य देव बैठे हैं तो आपको क्या और ये हमेशा अपने बहन भाई का साथ देते हैं, अगर इन्हें चोट भी लगे, बहन भाई से कुछ दोखा भी मिले, तब भी ये उनका साथ देते ही देते हैं, इन लोगों के हमेशा बेटा, फर्स्ट संतान बेटा होती है, और दूसरी चीज़, जब भी इनके बच्चा ह तो आदी रात के बीच में होता है, most probably, 80% तो आदी रात के बीच में होता है, वैसे तो बगबान को पत है, लेकिन हम जब कुंडली अनलाइस करते हैं, तब उसमें इतनी सी बाते हम अनलाइस कर सकते हैं, उसके बाद जो ये लोग होते हैं, ये बहुत मेहनती होते हैं, प्रमोशन होती है, अपनी माता का सुख मिलता है इन्हें भी और ये बच्चे अपनी माता पिता की सेवा करने वाली संतान होते हैं, तो आपके लिए उपाई क्या है, आपको अपना करेक्टर ठीक रखना है, सबसे पहला उपाई, दूसरा उपाई, आपको अपने कर्मों से या अपनी जो इंकम है, उसमें से कुछ ना कुछ दान करते रहना है, ये जिसका भी सूरे फर्स्ट हाउस में बैठा है, उसके लिए ये दान है, और वो लोग कैसे होते हैं, ये उसके बारे में, अब हम बात करेंगे, सेकंड हाउस में अगर सूरे हो, तो जबी सूरे सेकं क्योंकि अगर आप उसमें पड़ेंगे, तो आपका भविश्य नस्ट हो जाएगा, अगर आप इन तीनों चीजों से जर जोरू और जमीन से दूर रहेंगे, किसी लेडी के विवाद में, किसी ससुराल की आपके साथ कोई लड़ाई जगड़ा है, इस विवादों से दूर और जो ये व्यक्ति है, इनको बहुत पैसा होता है, प्रॉफित होते हैं, अगर ये तिन चीजों से दूर रहते हैं, लेकिन जब शुक्र, जब सूरे सेकिंड हाउस में होते हैं, तो ये योग बनाता है, शुक्र पितर दोश योग बनाता है, इसके साथ आपकी वाइफ का हेल्थ रिलेशन्स रहते ही रहते हैं, हेल्थ प्रॉब्लम्स रहती ही रहती हैं, वाइफ को तो उसके लिए आपको उपाई क्या करना है, उसके लिए आपको शुकरवार के दिन वाइट चीजों का सफेद चीजों का दान जरूर करते रहें, इससे आपकी वाइफ की कि आपको कुछ छिलके वाले बदाम और कुछ एक नारियर लेना है छिलके वाले बदाम लेने हैं उसके उपर सरसो का तिलक लगाकर उसे मंदिर में चड़ा कर आएं इससे आपका सूर्य शांत रहेंगे और आपको सूर्य से रिलेटेड जो भी प्राइब जब भी सूर्य वर्ड हाउस में होता है तो आपके लिए एक ये विशेश टिप है कि आपको अपना क्रेक्टर सही रखना है अगर आपका क्रेक्टर सही है तो आप इतना पैसा कमाते हो कि आप अपने पुष्टों के लिए भी वो पैसा छोड़ के जाते हो चाहे आपकी फैमिली आपके प इसलिए आप के लिए ये ही टिप है कि प्लीज आप अपना सूर्य बैठा है तो माता के घर में सूर्य बैठा है तो आप को आपकी माता का सहियोग पूरा मिलेगा और उसके बाद आप यूंचिसा है तो फॉर्ट飯 वो पित्वी से उसका सफासरी ऑ प्रिथी मु ‫ वो आपके motherland है, इसलिए अगर सूर्य उस धर में बैठता है, तो आपको वहां रहने नहीं देगा, आपको foreign travels कराएगा, आपको foreign याक्तरा कराएगा, यापको foreign में settlement दिलाएगा, और वहां से आपको बहुत लाब मिलेगा, तो आपका इसके साथ ही साथ जब fourth house में सूर्य होत जरूर कीजिए, मंगलवार के दिन चना, गुड, monkeys को दान कीजिए, इससे आपका जो भी problem आएगी, जो भी foreign के related आपके problem, settlement के related आपको problems आएगी, तो आपको उससे निजाद मिलेगी, और आपका smoothly जीवन चलेगा, और माता का सहियोग अवश्य मिलेगा, माता के सहियोग से जो भी आप बाहर जा सकते हैं, लेकिन आपको मंगल के उपाई इस में जरूर करें, फिफ्थ हाउस में जब सूर्यदेव बैठते हैं, अगर टेंथ हाउस में आपके ब्रस्पती बैठे हैं, और तीसरे हाउस में आपका शनी बैठा है, तो ये योग बनाएगा कि आपकी 10 ब्रस्मारिज़ होंगी, आपकी हर मेरेज खराब होएगी, आप जितनी मर्जी कोशिच कर लीजिए, आपकी मेरेज में प्रॉब्लम आती ही रहेगी, अगर टेंथ हाउस में ब्रस्पती नहीं है, तो आपके बेटा होगा, आपकी संतान सबसे पहली बेटा होगा, और वो एक मान सम्मान वाला बच्चा होगा, वो आपका भी मान सम्मान बढ़ाएगा, और आपको बहुत उपर तक लेके जाएगा, गवर्मेंट के रिलेशन्स होगे, उसके गवर्मेंट के साथ रिलेशन्स होगे, और वो आपकी जिंदगी में मान सम्मान की बढ़ाथी करेगा, और आपको करना क्या है अगर आपका ब्रस्पती 10th house में है आपके relations अच्छे नहीं चल रहे हैं तो आपको Thursday के दिन ब्रस्पती के उपाये जरूर करने हैं ब्रस्पती के दिन चने की दाल भिगो कर उसे जल परवा करके आएं तो इससे भी आपका जो भी relation खराब चल रहा है व अगर 6th house में सूर्य बैठते हैं तो यह लोग बहुत बोल्ड होते हैं बहुत energetic होते हैं लेकिन अगर आपके लगन में शनी बैठा है अगर आपकी शनी की कुंडली है तो सूर्य आपका डाउन होगा आपके पिता को बहुत दुख मिलेगा आपके पिता की health ठीक नहीं रहे आपके पिता के related बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी उन प्रॉब्लम्स को solve करने के लिए आपको क्या करना चाहिए आपको एक लोटे में जल भरकर अपने सरहाने रखकर सोएं और उस जल को सूबा उठकर या तो मंदिर में किसी पेड की जड में डाल कर आएं या किसी पेड क संडे के दिन गुड़ को भरकर, क्यांइं मंगी ज़रूर दाले इससे लिए भी आपको ले निसाने सेवने हाँ सूरे देव बैठवल में तो आपक 있게 marriage को ह्राब करते आपकी partnership को खराब करते हैं क्योंकि जब भी सूरे शुकर मिलते हैं जो 7th house है वो शुकर देव का है जब सूरे शुकर मिलते हैं तो ये दुश्मन माने जाते हैं सूरे कभी भी शुकर के साथ नहीं मिलाब होता है शुकर के घर में जब जाकर सूरे बैठ गए तो वो negative results अवश्य देंगे आपकी married life खराब होगी married life तक तो पहुँचेगी ही नहीं जब भी आपका कहीं रिष्टा होने लगेगा जब भी आपका कोई relation बनने लगेगा तो आपकी वो रिष्टा तूटता जाएगा वो रिष्टा तूटता जाएगा आप कितने रिष्टे आएंगे आपको लेकिन rejection मिल जाएगी जब marriage तक बात पहुंचने लगेगी तब rejection हो जाएगी आखिर में जब marriage होगी भी तब भी वो तूटने के तदाल पर ही होगी अगर आप सूर्य के उपाएं नहीं करेंगे क्योंकि सूर्य साथ में घर में बैठ कर first house को दृष्टी दे रहा है तो आपको भी गुसा बहुत आएगा जो आपका husband होगा या wife होगी वो भी बहुत गुसे वाला होगा तो aggressive होगा उसके साथ आपका relation समूद कभी भी नहीं चल सकता इसलिए आपको सूर्य के उपाएं जरूर करने हैं सूर्य को जल देना बिलकुल मत भूलिए क्योंकि जब हम सूर्य को जल देते हैं तो हम सूर्य को शांत करते हैं सूर्य को जल देकर हम सूर्य को शांत करेंगे जिससे आपकी जो marriage की बाते चल रही है या आपकी पार्टनर्शिप चल रही है उसमें भी आपको जब भी सूर्य सेवन्थ हाउस में होगा तो आपको कभी भी पार्टनर्शिप न पार्टनर्शिप नहीं करनी है, आप अगर पार्टनर्शिप में काम करोगे तो आपके दोनों के रिलेशन में करवाहत आएगी, इसलिए आपको पार्टनर्शिप नहीं करनी है, आपको स्वयम का बिजनस करना है, अगर आप बिजनस करना चाहते हैं, सो सेवन्थ हाउस में सूर्य रिलेशन को कष्ट देता है मैरेड लाइफ को कष्ट देता है और आपकी पार्टनर्शिप को कष्ट देता है उसके बाद अगर मैरेज हो भी गई तो चल भी रही है तो अगर सूर्य सेवन्थ हाउस में है तो आपकी वाइफ या हस्बन की हल्थ को भी effect करेगा so रादे रादे friends thank you for watching my video आगे जो houses अब बात करेंगे एट्थ हाउस में अगर सूर्य होगा एट्थ हाउस में सूर्य आपको characterless बनाता है आपको non satisfaction बनाता है आप कभी भी satisfied नहीं होते अगर आपके पाथ कुछ भी है तो आप उससे satisfied नहीं होंगे लेकिन आपकी उमर बहुत लंबी रहेगी अगर आप इन चीजों का ध्यान नहीं रखेंगे आपको अपना character सही करना है और आपको mass मच्छी 7 नहीं करना है अगर इन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो आपको कोई लंबे ताइम के लिए बिमारी जो जब सूरे 8th house में होता है तो लंबे टाइम की बिमारी भी दे कर जाता है और इस व्यक्ति को ये बात का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि जिसका भी सूरे 8th house में है उस इंसान को जब कोई मर रहा हो मरने की तदार पर हो और उस इंसान के पास आप उस व्यक्ति से दूरी बना कर रखे so that उसके प्राण easily निकल सके 8th house वाले व्यक्तियों के लिए यही सुझाव है और आपको उपाई क्या करना है आपको संडे के दिन जल्दी उठना है और संडे के दिन आपको गुड़ और गेहूं का दान गउशाला में करना है उसके बाद 9th house में अगर सूरे हो तो क्या करता है जिस भी इनसान का 9th house में सूरे होता है वो दिल के बहुत अच्छे होते हैं वो सबको साथ लेके चलने वाले होते हैं वो इनसान अपने घर को सुझो कर रखते हैं अपने घर को साथ में लेकर चलते हैं लेकिन जितना ये साथ लेकर चलते हैं इन लोगों का जस नहीं होता कोई भी इनके साथ नहीं चलता प्रंतु ये लोग कैसे होते हैं ये लोग इतना धन कमाते हैं इतना धन कमाते हैं कि इनकी अगर साथ कुछते बैठ कर भी खाएं तब भी वो धन खरतम नहीं होगा और ये लोग बहुत ज़ादा soft-hearted होते हैं लेकिन ये लोग aggressive भी बहुत होते हैं इनको diplomatic होकर चलना चाहिए ना तो बहुत aggressive होकर चलना चाहिए ना ज़ादा polite होकर अगर य लोग बहुत गुसा होते हैं तो वो गुसे में अपना काम बिगार लेते हैं इनके लिए tip यही है कि इनको अपना diplomatic होकर चलना चाहिए ना बहुत गुसा दिखाना चाहिए और बहुत ज़दा polite भी नहीं होना चाहिए smoothly चले तो ये लोग कहीं से कहीं अपना success ले सकते हैं क् ये लोग मेहनत से वहन, घर, प्रॉपर्टी, सबका सुख ये मानते हैं तो आप प्लीज ये बातों का ये tips का ध्यान रखें जिसका भी 9th house में सूरे है इन चीजों का जरूर ध्यान रखें उसके बाद हम बात करते हैं 10th house में जिसका भी सूरे है जिस भी इनसान का 10th house में स बच्पन में हो जाती है या उसके फादर की डेथ बच्पन में ही हो जाती है या उसके फादर किसी ऐसी बिमारी से जूचते है जो बहुत कर्ष्ट दाय होती है अगर सूरे आपका 10th house में है और 5th house में चंदर है चंदर की दृष्टी जरूर देखनी है लगन में अगर इस इनसान की माता को बहुत पीडा आती है और इस इनसान अपनी माता के ऊपर बहुत भारी होते है तो आपको करना क्या चाहिए आपको संडे के दिन गुड गेहूं का दान जरूर करें आप ये दान 11th house जिस भी इनसान का 11th house में सूरे होता है उसे वाहन का सूख, अजिए नहीं बॉलना चाहिए शराव नॉनविज का सेवन नहीं करना चाहिए अगर आप इन चीजों को मानते हैं अगर ये चीजे ये टिप्स फॉलो करते हैं आप electromagneticCr criminal का प्रियोग नहीं करते आप जूट नहीं Бोलते तो आपको इस जिदी का हर लग्शेरि लाइफ का सूरे 11 अब बात करते हैं last but not least 12th house के सूरे के बारे में 12th house का सूरे आपके लिए लाता है foreign settlement योग लाता है लेकिन आपको चोरी नहीं करनी है किसी की चीज चुरा कर अपने पास नहीं रखनी है या जूट नहीं बोलना है श्राब मच्छी का सेवन नहीं करना है अगर आप इन चीजों का सेवन करते हैं तो आपका 12th house आपका सूरे पीडित हो जाएगा और आप जो भ को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए मैं इसी तरह आपके साथ बनी रहूंगी हर ग्रह के बारे में आपको बताऊंगी कौन सा ग्रह किस गर में क्या एफेक्ट देता है वास्तू टिप्स भी देती रहती हूं बीच बीच में आप मेरे चैनल के साथ जुड़े र होता है इसलिए पूरा ग्यान लीजिए और फिर अइनलाइज अपनी कुंड़ी को कीजिए रादे रादे फ्रेंज फ्रेंस फिंक